फ्रेंड्स, आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से लेडीज़ कमीज़ की ड्राफ्टिंग बता रही हूँ। कमीज़ की लंबाई रख लेते हैं, जो कि हमारी है अड़तीस इंच। ये फोल्ड साइड का निशान है। अब इसके बाद हम लेंगे यहाँ से शोल्डर का आधा, शोल्डर है चौदह इंच तो ये हुआ सात इंच। ये हम शोल्डर कैसे लेते हैं? अगर फ्रेंड्स चार इंच से ज़्यादा का बैक नेक बनाते हो तो हम इसको शोल्डर से कम लेंगे और मतलब कि छः, साढ़े छः तक तैयार रखेंगे। अगर हम कॉलर नेक, बॉट नेक या बैक का नेक चार से साढ़े चार इंच तक रखते हैं तो हम इसमें शोल्डर का हाफ ही लेंगे। तो शोल्डर का हाफ हुआ हमारा सात इंच। अब हम यहाँ से लेंगे आर्म होल। आर्म होल लेने के लिए हम लेंगे चेस्ट का चार माइनस डेढ़ इंच। तो चेस्ट है चौंतीस इंच तो उसका वन फोर्थ माइनस डेढ़ इंच। चौंतीस का एक चौथाई हुआ साढ़े आठ इंच माइनस डेढ़ इंच तो ये हम लेंगे सात इंच। आर्म होल सात इंच पर निशान लगा दें। अब लंबाई में ही हम दूसरा नाप लेंगे यहाँ से यहाँ तक। ये है शोल्डर टू वेस्ट, मतलब कंधे से कमर तक की लंबाई, जो कि हमारी है चौदह पॉइंट पाँच inch. Shoulder to waist. Hip length ये हमारी आएगी कंधे से हिप तक की लंबाई, जो कि हमारी इक्कीस इंच है।
बस्ट का फोर प्लस आधा इंच, तो बस्ट है हमारी चौंतीस इंच, तो चौंतीस का वन फोर्थ हुआ साढ़े आठ, उसमें हमने प्लस किया आधा इंच। वेस्ट का वन फोर्थ प्लस आधा इंच लेंगे, वेस्ट है हमारी अट्ठाईस इंच, तो अट्ठाईस का एक चौथाई प्लस आधा इंच हुआ साढ़े सात इंच। हिप का नाप रखने के लिए भी हम ये हिप लाइन से लेंगे, हिप का एक चौथाई प्लस आधा इंच, ये हमारा साढ़े नौ इंच आएगा। घेरे का समझ लीजिए, अगर आप स्ट्रेट रखना चाहते हैं तो ये हिप लाइन से सीधा रख लें इस तरह से, और अगर आप थोड़ा घेर ज़्यादा रखना चाहते हैं तो आप आगे दो इंच बढ़ा लें ये यहाँ से, और हिप लाइन से लाइन लगा दें। ये हमारी वेस्ट की शेप है और ये हमारी चेस्ट की लाइन है। फ्रेंड्स, ये शेप हमें सिलाई की इस तरह से नहीं रखनी है, नहीं तो यहाँ पर झोल आ जाता है। उसके लिए झोल ना आए, इसका सही तरीका यही है कि आप यहाँ से अंदर की तरफ वन फोर्थ मतलब आधा इंच से आधा, और ये शेप इस तरह से दें। अब नेक पर आते हैं, तो गले की कटिंग के लिए यहाँ से हम लेंगे, गले की शेप के लिए हम यहाँ से लेंगे शोल्डर की तरफ बस्ट का बारह, जो कि हमारा पौने तीन इंच आएगा। बैक नेक की गहराई लेंगे हम बस्ट का आठ, जो कि आएगा हमारा चार पॉइंट पाँच इंच, और फ्रंट नेक के लिए हम बस्ट का छः, कंधे की गोलाई के लिए हम आधा इंच डाउन कर देंगे और ये नेक से मिला देंगे। अब आते हैं हम आर्म होल की शेप के लिए। तो आर्म होल की शेप के लिए सबसे पहले ये यहाँ से यहाँ तक जितना भी है उसके सेंटर में एक पॉइंट लगा दें। अब यहाँ से यहाँ तक डेढ़ इंच पर निशान लगा दें, ये इस तरह से। और ये हमारी यहाँ से बैक की शेप होगी, बैक आर्म होल की, ये इस तरह से। अब फ्रंट शेप के लिए जो ये हमने डेढ़ इंच आगे बढ़ाया था उसका हम हाफ ले लेंगे और यहाँ से हम फ्रंट पार्ट की शेप दे देंगे। कई बार हमारी कुर्ती का गला पीछे की तरफ जाता है, तो उसके लिए आप जब कुर्ती कटिंग करें तो गले में यहाँ से यहाँ से आप आधा इंच ऊपर की तरफ ले लें इस तरह से, और इसको शोल्डर लाइन से मिला दें इस तरह। अगर आप आधा इंच ऊपर बढ़ाकर बैक की कटिंग करेंगे तो गला कभी भी पीछे की तरफ नहीं जाएगा। अब ये हमारी शोल्डर से जब कटिंग करेंगे तो ये हमारी बैक नेक की कटिंग बनेगी और ये फ्रंट नेक की। तो ये हमारी कटिंग इस तरह से आएगी और ये हमारी फ्रंट नेक की कटिंग होगी इस तरह से। अब गाइस मार्जिन की बात करते हैं। अगर आप लॉन्ग कुर्ती बना रहे हैं तो यहाँ पर आधा से एक इंच का मार्जिन रखें और अगर शॉर्ट कुर्ती बना रहे हैं या आपको ज़्यादा फोल्ड करना है तो आप यहाँ पर दो से ढाई इंच मार्जिन रख सकते हैं। ये मैंने ढाई इंच मार्जिन लिया है।
जिसमें से दो इंच नीचे फोल्ड होगा और आधा इंच ऊपर सिलाई में चला जाएगा। इसी तरह साइड में अब आप एक से डेढ़ इंच का मार्जिन रख सकते हैं। बाजू की ड्राफ्टिंग बता देती हूँ। बाजू की लंबाई है आठ इंच, तो ये हमने आठ इंच पे लाइन लगा दी। ये हमारी फोल्ड साइड में बाजू बनेगी। बस्ट का वन फोर्थ माइनस एक इंच, ये हमारा आएगा सेवन पॉइंट फाइव इंच। अब हम ये एक बॉक्स बना लेते हैं इस तरह से। अब यहाँ से आर्म होल के लिए हम लेंगे बस्ट का बारह प्लस बस्ट का बारह प्लस एक इंच, जो कि हमारा पौने चार इंच के आसपास आएगा। तो ये हमने यहाँ से यहाँ तक ले लिया बस्ट का बारह प्लस एक इंच। यहाँ से हमने ले लिया जो बाजू की मोहरी है स्लीव बॉटम, उसका आधा छः इंच, और ये हमने लाइन दे दी स्लीव बॉटम का दो। theory के कुछ ज़रूरी पॉइंट हैं जो नोट कर लें। फर्स्ट है, दो लंबाई में कुर्ती बनेगी और फोर फोल्ड पर कटिंग होगी। सेकंड, गला पीछे की तरफ ना जाए, इसके लिए कटिंग करते समय पीछे के भाग को आधा इंच बढ़ाकर रखें कंधे से। थर्ड पॉइंट, दो लंबाई प्लस टर्निंग प्लस बाजू प्लस बाजू की टर्निंग कपड़ा लगेगा। फोर्थ, अगर कपड़ा सूती है तब धोकर ही कटिंग करें।